दोस्तों, अगर आपकी बाइक, स्कूटर, कार या आपके किसी भी व्हीकल की RC आपसे खो गई है या टूट गई है या चोरी हो गई है तो आप लोग उसे कैसे बड़ी ही आसानी से ऑनलाइन अप्लाई करके अपने घर पे मंगवा सकते हो। अब इसके लिए आपको किसी भी अथॉरिटी या आरटीओ जाने की भी ज़रूरत नहीं है, आपको जस्ट ऑनलाइन अप्लाई करना है और RC आपके घर पे आ जाएगी। तो कैसे आपको अप्लाई करना है और कैसे आपके घर पे RC आएगी, ये सारा कंप्लीट प्रोसेस मैंने आपको आगे वीडियो में बताया है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको वीडियो अच्छे से समझ आए। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं कहना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो सब्सक्राइब कर लेना और साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोस अपलोड करता रहता हूँ। तो बिना किसी देरी के चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वेबसाइट का लिंक है, आप उस पर क्लिक करके डायरेक्ट वेबसाइट पे आ जाओगे। वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कैसे करना है ये मैंने RC ट्रांसफ़र वाली वीडियो में बताया हुआ है, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप उस पर क्लिक करके देख लेना। वीडियो लंबी ना हो इसलिए मैं ये प्रोसेस स्किप कर रहा हूँ। तो डायरेक्ट लॉगिन, मैंने ऑलरेडी लॉगिन करा है। लॉगिन के बाद ऑनलाइन सर्विसेज में जाना है, उसके बाद आपको थर्ड ऑप्शन पे जाना है, व्हीकल रिलेटेड सर्विसेज। अब यहाँ पे आपको अपना गाड़ी का नंबर और चेसिस नंबर यहाँ पे फिल करना है। चेसिस नंबर के आपने सिर्फ लास्ट की फाइव डिजिट फिल करनी है। फिल करने के बाद यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऐसा कुछ आएगा, इसे क्लोज करना। फिर आपने यहाँ पे येस करके अपना आधार नंबर डालना है, ठीक है। अगर RC किसी पर्सन के नाम पे है तो यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना मैंडेटरी होगा। अगर किसी फर्म के नाम पे तो ये पूछेगा ही नहीं ऑप्शन, ठीक है। आधार नंबर डाल के यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है आधार से उस पर एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करना है, कुछ ऐसा खुलेगा तो यहाँ पे आपने जस्ट नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और आगे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन पूछे जाएंगे, तो फर्स्ट ऑप्शन दिया हुआ है इश्यू ऑफ duplicate RC, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद ओके करके सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट पे क्लिक करना है, कुछ ऐसा खुलेगा। अब जस्ट आपने यहाँ पे नीचे स्क्रॉल डाउन करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपने देखो डुप्लीकेट उसका रीज़न डालना है कि आपको क्यों चाहिए, तो यहाँ पे रीज़न सेलेक्ट कर लो। तो हमने यहाँ पे लॉस्ट सेलेक्ट करा, हमारी खो गई है, तो लॉस्ट भी सिलेक्ट करोगे तो आपको यहाँ पे एक NCR या FIR अपलोड करनी पड़ती है। तो FIR कैसे करते हैं, मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है, तो डिस्क्रिप्शन में उसका भी लिंक दिया है, आप उस पर क्लिक करके वो देख लेना, ठीक है। तो उसमें एक आपको FIR नंबर मिलता है, वो आपने यहाँ पे फिल करना है। फिर FIR डेट फिल करने किस डेट पे आपने वो FIR करी है। उसके बाद आपने अपने जो भी एरिया का आपका पुलिस स्टेशन पड़ता है वो आपने यहाँ पे फिल करना है। पुलिस स्टेशन का नाम लिखने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। सो नेक्स्ट पे क्लिक करने का यहाँ पे इंश्योरेंस डिटेल आई है, ये चेक करने का नेक्स्ट कर दो दोबारा। फिर यहाँ पे क्लिक करना है click here to e sign document. Click करना है, कुछ ऐसा खुलेगा, इसे आपने क्लोज़ कर देना है। क्लोज़ करने का नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। अब देखो यहाँ पे हमें दो चीज़ें अपलोड करनी है, एक तो हमारी FIR या NCR जो हमने काटी थी वो हमें यहाँ पे अपलोड करनी है। उसके बाद हमें यहाँ पे फॉर्म 26 अपलोड करना है, ठीक है। सो फॉर्म 26 की देखो यहाँ पे पीडीएफ दी हुई है, आप इसे डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद आप इसका प्रिंट आउट निकाल लेना और इसको आपको साइन करने हैं। तो साइन कैसे करने हैं वो मैं आपको आगे स्क्रीन पे बता दूँ।
ओके सो तब हम यहाँ पे दोनों चीज़ें अपलोड कर लेते हैं, ठीक है। तो मैंने सबसे पहले यहाँ पे अपनी NCR अपलोड कर ली। उसके बाद फॉर्म 26 के लिए यहाँ पे सबसे पहले डिलीट पे क्लिक करके पुराना पीडीएफ जो अपलोड हो रखा है ऑलरेडी उसे डिलीट करना होता है, जैसे मैंने करा है। डिलीट करने के बाद जो आपने साइन करे हैं फॉर्म 26 उसको स्कैन करके आपको यहाँ पे वो अपलोड कर दिया। ओके सो सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर ले। एक बार आप क्लिक करके चेक कर लेना कि डॉक्यूमेंट सही अपलोड हुआ है या नहीं। क्रॉस चेकिंग ज़रूरी है ताकि आपको आगे कोई भी एप्लीकेशन में रिजेक्शन ना आए। तो हमने प्रॉपर अच्छे से चेक कर लिया। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करके ई साइन पे साइन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसी विंडो खुलेगी। यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना है। उसके बाद गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। गेट ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे ओके सो ओटीपी फिल करने के बाद यहाँ पे आपको क्लिक करके सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो सबमिट करने के बाद देखो यहाँ पे लिख के आ गया documents have been e signed successfully. अब आपको यहाँ पे गो बैक पे क्लिक करना है। गो बैक पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ओके कर दो। अब देखो यहाँ पे हमारा दिखा रहा है ई के वाई सी डिटेल, तो ये चेक कर लेना अपनी। उसके बाद यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद देखो अब हमें यहाँ पे हमारी फ़ी डिटेल्स दिखा दी, हमें कितना हमें फ़ी भरनी है, ठीक है। तो ये टू व्हीलर की है तो हमें यहाँ पे थ्री एट्टी भरना है, और ये अगर फोर व्हीलर का होता तो हमें फाइव थर्टी भरने होते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पे मेक पेमेंट एंड सबमिट पे क्लिक करके पेमेंट कर लूँगा। उसके बाद यहाँ पे डिक्लेरेशन चेक करके कंफर्म पेमेंट पे क्लिक कर देंगे। ध्यान रखना यहाँ पे जब आप गेटवे चूज़ करो तो यहाँ पे फर्स्ट गेटवे चूज़ करना, क्योंकि वो ऑलमोस्ट वर्किंग रहता है, ठीक है। तो मैं फटाफट से पेमेंट कर लेता हूँ, उसके बाद फिर आगे की प्रोसेस की ओर कंटिन्यू करेंगे। ओके सो देखो हमारे यहाँ पे पेमेंट कंप्लीट हो चुकी है और अब हमारे सामने हमारी फ़ी रिसिप्ट आ चुकी है। तो फ़ी रिसिप्ट का आपको यहाँ पे प्रिंट रिसिप्ट पे क्लिक करके प्रिंट आउट निकाल लेना है। और देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी है document have been e signed successfully, you are not required to submit any document to RTO office. तो आपको कोई भी डॉक्यूमेंट सबमिट करने की ज़रूरत नहीं है, आपकी RC अपने आप आपके घर पे आ जाएगी। ओके, बस आपने अपनी ये रिसिप्ट रखना अपने साथ, ताकि अगर आपको कोई रोकता है तो आप उन्हें ये दिखा सकते हो कि हमने ऑनलाइन अप्लाई करा हो। सो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, क्योंकि गाइस बहुत मेहनत कर रहा हूँ मैं अपने इस चैनल पे, तो प्लीज़ सपोर्ट ज़रूर करना गाइस। और कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट करना, मैं उसको क्लियर करने की पूरी कोशिश करूँगा। So thanks for watching guys, love you all.